दोस्तों आज की वीडियो में Bar Bending schedule किया जाएगा। एक sturrup का है, लेकिन दिक्कत कहाँ आती है बच्चों को, जहाँ फोर लाख sturrup हो जाता है, फाइव लाख sturrup या सिक्स लाख sturrup, तो वहाँ पे BBS करना मुश्किल हो जाता है बच्चों के लिए। हम लोग साइट पे गए तो हमें भी ये दिक्कत आई, तो आज उसी को मैं सिंपल प्रोसेस से, सिंपल तरीके से आपको बताऊंगा। तो जिस sturrup का हम BBS करने वाले हैं वो सामने आप देख रहे हो, वो है हमारी 800 सौ एम एम बाय चार सौ एम एम का sturrup रहने वाला है। मतलब ऐसे उसकी आठ सौ एम एम है, ये चार सौ एम एम है। मेन चीज़ देखने वाली ये क्या है कि उसको हमें देखना पड़ता है। ये आई हमारी मास्टर रिंग, में इसको बाहर से बना देता हूँ। ये हमारा मास्टर रिंग है, ये देख लोगे, ये समझ लोगे, फिर इजीली कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये मास्टर रिंग आ गई। जो दूसरी रिंग है हमारी वो है यहाँ से स्टार्ट हुई है, मैं बाहर बाहर से लेता हूँ आपको समझ आएगा। यहाँ से स्टार्ट हुई ये और ये, ये रिंग है वो, और यहाँ, ठीक है, एक ये रिंग है, फिर एक रिंग है, ये मैं बाहर से लूंगा आपको समझ आएगा क्योंकि एक दूसरे के ऊपर समझ नहीं आएगा। ये और ये आया, ये रिंग है, ठीक है। ये मतलब फाइव लाख रिंग हम आज करने वाले हैं, तो इसमें कैसे कैलकुलेट करेंगे वो चीज़ें सब मैं आपको बताने वाला हूँ। तो कंप्लीट वीडियो देखना, काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो है। आपकी जैसी भी sturrup होगा, एक दिक्कत कहाँ आती है बच्चों को, ये जो स्पेसिंग होती है ये, ये निकालने में दिक्कत आती है, मेन दिक्कत है ये। बाकी सेम प्रोसीजर रहता है दूसरी रिंग की तरह, तो इसकी कटिंग लेंथ करना सिखाऊंगा। और इसमें जो सरिया है ये दिया हुआ है इन्होंने बारह टी ट्वेंटी, ये क्या है, बारह नग आएंगे बीस डाया के। ये जो डाया अंदर यूज़ किया गया है ये बीस डाया का है, और sturrup जो है रिंग वो कितने डाया का है, आठ डाया का। तो आप ही हम इसका थ्योरेटिकल पार्ट शुरू करते हैं, ठीक है। यही ड्राइंग हमने देखी अभी, जो मास्टर रिंग आ गया और एक ये रिंग आ गया यहाँ से यहाँ तक, और एक ये रिंग आ गया यहाँ से यहाँ तक, दिक्कत कोई नहीं आएगी। मास्टर रिंग आ गया, फर्स्ट रिंग किसको हमने लिया है, फर्स्ट रिंग है यो यहाँ से स्टार्ट हुआ है, ये ये फर्स्ट रिंग है, और ये यहाँ से गया, ये ये सेकंड रिंग है हमारा। क्लियर। अभी मास्टर रिंग पहले एक जो सबसे ज्यादा बच्चों को दिक्कत आती है, हमें क्यों इस रिंग को कैलकुलेट करने के लिए यो यहाँ से स्टार्ट हुई है यहाँ तक है, इसका ये पता होना चाहिए ये डिस्टेंस कितना है, ठीक है, ये डिस्टेंस निकालना होता है। टोटल तो हमें पता है, लेकिन यहाँ दिक्कत आती है, ये कैसे निकलेगा, फिर आगे बढ़ते हैं मास्टर रिंग की तरफ। देखो टोटल कितना है, आठ सौ एम एम, आठ सौ एम एम हमने लिख दिया। दोनों तरफ हमें कवर माइनस करना है। उसने कहा है कि कवर चालीस एम एम का है, तो ये हमारा कंक्रीट का सरफेस है बाहर का, और ये रिंग है हमारा, ये ये रिंग ये रिंग है ये वाला, ठीक है। तो ये वाला कवर हमें निकालना पड़ेगा दोनों तरफ से, तो 40 एम एम कवर, 40 एम एम कवर। जब ये कवर निकाल दिया, फिर हमें ये स्टीरअप निकालना होता है, जो मास्टर रिंग है आठ एम एम, इस तरफ से भी इस तरफ से भी, तो ये माइनस आठ माइनस आठ कर दिया। फिर हमें इसके सेंटर में आना होता है, ये सेंटर में और ये सेंटर में। तो ये है 20 डाया का सरिया, तो यहां से 10 एम एम, यहां से 10 एम एम, तो टोटल हो गया 20। समझे क्या हुआ, जो हमारा कंक्रीट सरफेस है वहां से पहले कवर छोड़ो, अंदर पहुंच जाओगे। फिर क्या करना है, फिर आपको आ, रिंग मास्टर रिंग माइनस करना है और फिर अंदर का डाया। तो ये निकल आया हमारा 684, इसको किया। और फिर करना होता है आपको स्पेसिंग, बीच की स्पेसिंग, ये ए एक दो तीन चार, जितनी स्पेसिंग हो उतने से डिवाइड कर देना है। तो आ गया 171 mm। ये क्या है 171 mm, ये यहां से लेके यहां का डिस्टेंस कितना है 171 mm, यहां से लेके यहां का डिस्टेंस 170 mm, और यहां से लेके यहां तक सबके सेंटर टू सेंटर हमारा डिस्टेंस हमें मिल गया। जब हमें ये मिल गया तो हमारा कैलकुलेशन हो जाएगा, ये आगे काम आएगा। अभी पहले जो बाहर का रिंग है, बड़ा रिंग, मास्टर रिंग, उसका कर लेते हैं। तो उसका क्या है, 800 टोटल है हमारा, और दोनों तरफ से कवर माइनस कर लेंगे, <clears throat> 40 40 कवर निकाल दिया। 800 बाई 400 क्या है हमारा कॉलम का साइज, ठीक है। उसके अंदर रिंग कवर निकालना पड़ेगा, तो वो हो गया 720 mm। और ये ऐसे कैसे है हमारा कॉलम 400, 400 दोनों तरफ से कवर, यहां से भी कवर, यहां से भी कवर, वो हो गया 320 mm। ये हो गया। आगे हमें फिर इसकी कटिंग लेंथ निकाल देते हैं। कटिंग लेंथ कैसे निकलेगी, 720 आया था हमारा, ठीक है, तो 720 दो जगह, यहां भी और यहां भी, 320 यहां भी और यहां भी, 320 into two plus two into ten D, ये हुक आ गई। दो हुक है, एक और दो, और टेन डी हम लेते हैं हुक, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई किया ये आया, इसको मल्टीप्लाई किया ये आया, टू ऐसे ही आ गया, टेन ऐसे ही आ गया। डी क्या था हमारा, आठ एम एम का सिरप था ये, कितना आठ एम एम का, तो आठ वो आ गया। तो इसकी कैलकुलेशन की तो हम यहां पहुंच गए। जब यहां पहुंचे तो हमें फिर इसका बेंड डिडक्शन करना पड़ता है। BBS का रूल है ये, एक एक बैंड ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये। जिसने पुराने पार्ट नहीं देखे हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है BBS की, वो देख लेना जाके, ठीक है। आ, ये आ गया जो हमारा प्लस माइनस करके आया। फिर हमें तीन बैंड कौन से हैं, एक दो तीन, वो कितने 90 डिग्री के बैंड है। और 90 डिग्री का बैंड जब होता है तो हम टू डी माइनस करते हैं, तो तीन इंटू टू डी, माइनस टू, दो बैंड कौन से हैं, एक दो, ये 135 डिग्री के। जब 135 डिग्री का बैंड होता है हम थ्री डी माइनस करते हैं, तो टू इंटू थ्री डी, तो ये ऐसे ही आ गया, थ्री ऐसे ही आ गया, टू ऐसे ही आ गया, डी जो डाया है हमारा स्टीरअप का आठ एम एम का वो लिख दिया, टू ऐसे थ्री ऐसे, डी जो आठ आएगा, इसको मल्टीप्लाई किया, टू वन फोर फोर हमारा कटिंग लेंथ आ गया। तो ये हम उसको लिख के दे देते हैं कि कटिंग लेंथ कर दो। मेन जो है ये है, वो तो समझा हुआ था आपने। अभी देखना यहाँ जो हमने यहाँ कैलकुलेशन की वो किसके लिए कैलकुलेशन की, बीच का सेंटर था हमारा। अभी जो हमारी रिंग है ये यहाँ से ये वाली रिंग है, इसको मैं यहाँ बना लेता हूँ, ये बना ली, मतलब एक दो तीन के बाद हमारा स्टीरअप है, एक दो तीन के बाद। तो इसको कैसे कैलकुलेट करना है अभी देखना। अभी हमें ये स्टीरअप का वो करना है, तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, बीच का डिस्टेंस दोनों का, ये वाला ये वाला, ये आ गया ये वाला और ये वाला, ये वाला और ये वाला। अभी हमें यहां हमने ये सेंटर था, सेंटर से सेंटर था ना ये वाला, अभी हमें यहां बाहर जाना पड़ेगा, हमारा रिंग पूरा आएगा। तो ये बीस डाया का था, एक सेंटर में थे, दस ऐड कर दो, ये ऐड करना होता है अभी, और आठ हमें यहां आना है तो आठ ऐड कर दो। उस टाइम हमने माइनस किया था क्योंकि हमें डिस्टेंस निकालना था। अभी हमारी स्टीरअप क्या होगी, पूरी बाहर से आएगी ना इस सरिये की, तो इस तरीके से होगा। और इस तरफ भी क्या होगा, ये सेंटर है दस और आठ ये ऐड हुए, तो 378 mm आएगा। मतलब ये डिस्टेंस हमारा बना 378 mm यहां से यहां तक। अगर यहां देखें हम तो यहां से हमें यहां तक कितना है, 378 mm। क्लियर, ये डिस्टेंस हमें मिल गया। <clears throat> अभी क्या करना है, अभी ये वाला भी चाहिए, ये सिंपल है हमारा 400 है, 400 माइनस चालीस, चालीस दोनों तरफ का तीन, तीन सौ बीस एम एम। और कटिंग लेंथ सेम, मतलब इसका एक ये साइड है, एक ये साइड है, three seventy eight into two plus एक ये साइड है, एक ये साइड है, ये थ्री ट्वेंटी है, थ्री ट्वेंटी इंटू टू, दो हुक है, एक दो, दो हुक आ गई, two into ten D eight, तो ये कर दिया। फिर इसको प्लस करके वन फाइव फाइव सिक्स आ गया। और बेंड कितने हैं, तीन नाइन्टी डिग्री के, एक दो तीन, तो three into two D ninety degree का बेंड है, और वन थर्टी फाइव के कितने बेंड है, एक दो, तो दो इंटू थ्री डी, तो हमें मिल गया एक सौ चौदह सौ साठ एम एम। क्लियर। वैसे ही अभी एक स्टीरअप हमारी ये है, यहां से लेके यहां तक, इसका भी निकालना है हमें, और उसके अंदर सरिये कितने, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक है, तो ये आ गया। अब इसको कैसे निकलेगा, बीच का डिस्टेंस ये वाला यहां आ गया एक सौ इकहत्तर, एक सौ इकहत्तर, एक सौ इकहत्तर, क्लियर। फिर हमें यहाँ तक पहुंच गए हम दोनों तरफ। अभी हमें यहाँ से यहाँ आना है पहले, तो 10 प्लस कर लिया और 10 यहाँ प्लस कर लिया। फिर यहाँ आठ एम एम है, आठ एम एम के बाद जाना है हमें, आठ एम एम प्लस कर दिया, यहाँ भी आठ एम एम बार प्लस, तो ये हमें मिल गया 549 हमारा लेंथ आ गई। यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी, 549 ये मिल गई। ये वाली हमें इजीली मिल जाएगी। ये कितनी है, 400 ऐसे है, दोनों तरफ कवर माइनस किया 320 आ गई। फिर कटिंग लेंथ सेम, ये 549 वाली कितनी है, एक दो, five forty nine into two, three twenty वाली कितनी है, एक दो, three twenty into two plus two into ten D, दो हुक हैं, टू इंटू टेन डी, तो इसको प्लस किया तो हमारा आ गया 1898। फिर उसके बाद हमारा प्रोसेस क्या रहता है, हमें बेंड डिडक्ट करना होता है। बेंड कितने हैं, एक दो तीन, नाइन्टी डिग्री के, तो टू डी माइनस होगा, थ्री इंटू टू डी, और वन थर्टी फाइव डिग्री के दो, दो थ्री डी, ये कर दिया, ये कर दिया, और ये हमारी कैलकुलेशन आ गई। तो इस तरीके से निकलता है यार, सिंपल प्रोसेस है, कोई टेक्नोलॉजी कुछ नहीं है, बस ये कैलकुलेशन करना आनी चाहिए कि कहां तक आपको माइनस करना होता है। मतलब टोटल दोनों तरफ कवर, फिर 8 जो मास्टर रिंग होती है, sturrup होती है, उससे अंदर आ जाना है और उसका सेंटर ले लेना है जो बाहर होगा। तो इसी तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हो। आई होप समझ आ गया होगा, नहीं समझ आया कमेंट करो, फिर से वीडियो ले आएंगे। और प्लेलिस्ट बनाई हुई है BBS की, हर टाइप की BBS फ्री में सीख सकते हो। अभी मैं अलविदा लेता हूँ, थैंक you guys.